Good morning students, myself Dr. Nivedita Sharma और आपके Botomy का paper number second जो की है diversity and systematics of seed plants for angiosperms मैं आज से शुरू करवाऊंगी इसमें हम सबसे पहले लेंगे unit second unit second स्टार्ट करेंगे जो की है angiosperm taxonomy तो students सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे taxonomy के general introduction से the term taxonomy जो शब्द है taxonomy इसका गठन सबसे पहले French botanist जिनका नाम था A.P.D. Candle ने अपनी बुक में year 1813 में दिया था और उस बुक का नाम था theory elementary de la botanique जिसका English में नाम है theory of elementary botany अब अगर हम बात करते हैं definition of taxonomy की तो scientist थे G.H.M. Lawrence जिन्होंने year 1951 में taxonomy को define किया that taxonomy is the branch of science that deals with study of identification, nomenclature and classification of plants याने कि taxonomy science की वो शाखा है, वो ब्रांच है जिसके अंदर हम plants का identification, identification मतलब पहचान, nomenclature मतलब नाम करण और classification यानि की वरगी करण की study करते हैं So students, taxonomy की बात करने के बाद, जो नया term, next term, जिसको हम study करेंगे वो है systematics how can we define systematics, systematic is the branch of botany, systematics botany की वो शाखा है जिसके अंतरगर्थ हम plants की taxonomy को, taxonomy जैसे की हम पहले पढ़ चुके हैं, identification, nomenclature and classification of plants की study करते हैं, उनकी diversity की study करते हैं, diversity मतलब पादपों की विविदता की study करते हैं और उनके inter-relationship, यानि की उनके आपस में अंतर संबंधों की भी study करते हैं यानि की ये एक तरह से broad term है taxonomy के comparison में so students, pre-darwinian system जो था, उसके अंदर तीन कालों में, यानि की three periods में हमने उसको divide किया first period यानि की प्रथमकाल, second period यानि की द्वितियकाल और third period यानि की त्रतियकाल first period या प्रथमकाल के अंतरगत, plants का classification या वर्गी करण जो था, वो उनकी प्रकृति के अधार पर, यानि की habit के अधार पर किया गया था द्वितियकाल में, यानि की second period के अंदर, plants का जो वर्गी करण था या classification था, वो based था, उनके floral organs के अधार पर, जिसमें से मुख्य तह, पुंके सरू की संख्या, यानि की number of stamens को main factor के रूप में लिया गया था जबकि त्रतियकाल में, यानि की third period के अंदर, पॉद्पों का या plants का classification, उनकी morphology, यानि की उनकी आकारीकी के अधार पर किया गया था पोस्ट डार्विनियन सिस्टम के अंदर, केवल एक period को include किया गया था, जो था fourth period या चतुर्थ काल, जिसके अंतरगर्थ, plants का वर्गी करण या classification किया गया था, on the basis of their phylogeny, यानि की उनकी जाती व्रत या evolutionary history के अधार पर, पादपों को वर्गी करण किया गया था So students, कल हमने शुरू किया था, brief history of taxonomy, जिसके अंदर हमने देखा था, कि आवरत बीजी यानि की angios pumps के classification के history को, हमने दो प्रमुक कालों में विभाजित किया जा सकता है, जो कि थे, pre-darwinian system, पूर्व डार्विन पद्दिती, और post-darwinian system, पष्ट डार्विन पद्दिती, ठीक इन कालों में विभाजित किया था, प्रथम काल, दृतिय काल, और तृतिय काल, first, second and third period, जबकि post-darwinian system को हमने एक काल में विभाजित किया था, जो था fourth period या चतुर्त काल, तो आज हम pre-darwinian system को, यानि की पूर्व डार्विन पद्दिती को in detail पढ़ेंगे, तो pre-darwinian system का जो first period था, प्रथम काल था, उसके अंदर हमने देखा कि थीयो फ्रेस्टर्स, जो की बोटनी के जनक, father of बोटनी के नाम से भी जाने जाते हैं, उन्होंने इस काल में बहुत अत्यधिक कार्य किया, बोटनी के शेत्र में, उन्होंने अपनी book, inquiry into the plants, book का नाम था, inquiry into the plants में, पौधों को या plants को classify किया, on the basis of their habit and structure, याने कि, थीयो फ्रेस्टर्स ने अपनी book, inquiry into the plants में, plants का classification किया, उनकी प्रकृती और उनके सनरचना के आधार पर, classify करके उन्होंने उनको चार categories में divide किया, जो की थे, trees, herbs, shrubs and undershubs. So students, थीयो फ्रेस्टर्स ने अपनी एक अन्य पुस्तक, हिस्टोरिया प्लान्टेरम के अंदर, पौधों को, 480 प्रकार के पौधों को, 480 types of plants को, describe और classify भी किया, first period या प्रथम काल को, फिर से, पुनह, 4 stages में divide किया गया था, जो की थे, middle age और dark age, जिसे, मध्यकाल अथवा अंदकार का यूग भी कहते हैं, दूसरा था, age of herbals, ओशद ग्रन्थों का काल, तीसरा, doctrine of signature, हस्ताक्षरों का सिध्धान्त, और चौथा, improved taxonomy, विकसित वर्गी की, तो प्रथम काल को, पुनह, इन 4 stages में divide किया गया, तो प्रथम काल के अंदर जो पहला stage है, वो है middle age और dark age, जिसे, मध्यकाल, अथवा अंदकार का यूग भी कहा गया, क्योंकि इस काल में वनस्पती विज्ञान में कोई विशेश कार्य नहीं हुआ, यह काल प्रथम चताब्दी से लेकर के लगभग 1500 AD तक माना जाता है, इस काल में उलेखनिया कार्य या significant work केवल Albertus Magnus के द्वारा देखने को मिला, जिन्होंने अपनी पुस्तक D-Vegetabilis के अंदर पादपों को दो क्लासिज में विभाजित किया, जो कि थे leafless and leafy plants, यानि कि पर्ण रहित एवं पर्णिल पादपों में plants को क्लासिफाई करने का क्रेडिट, Albertus Magnus को उनके बुक D-Vegetabilis के अंदर जाता है, तो Age of Herbals जिनको औशद गरंथों का काल भी कहा जाता है, योरोप में सन 1470 से 1670 तक का जो काल था, वो औशद गरंथों के काल से नाम से जाना जाता था, अंदकार योग याने की डार्केज की समाप्ति पर वनस्पती विज्ञान के पुनर जागरंड से यह काल प्रारंब हुआ, इस काल में वनस्पती विज्ञान का औशदिय विज्ञान तथा चिकित्सकों की सहायता से काफी विकास हुआ, जिन गरंथों में औशदिय पादपों का वर्णन किया जाता था, उन्हें हर्बल्स याने की औशद गरंथ तथा उनके जो लेखक थे, राइडर्स थे, वो थी डॉक्ट्राइन ओफ सिगनेचर याने की हस्ताक्षरों का सिधान्त, मध्यकाल में, मिडल एज में ये भ्रम था, ये माईथ था, ये माना जाता था, कि इश्वन ने प्रत्यक प्लांट पर, प्रत्यक पादप पर हस्ताक्षर याने की सिगनेचर मुद्रित किये हैं तथा उस प्लांट की आकरती मानव शरीर के जिस अंग से, जिस ओर्गन से मिलती जुलती होती थी इस अंग के रोग के उपचार में उसे प्रयुक्त किया जाना चाहिए ऐसा माइथ, ऐसा बिलीव, ऐसा माना जाता था उस काल में कि भगवान ने हर प्लांट के अंदर कोई नो कोई सिगनेचर, कोई नो कोई मुद्रा अंकित की है और वो signature जिस plant से मिलता जुलता है उस को उस disease के उस organ की disease के treatment के लिए काम में लिया जाना चाहिए उधारन के लिए उन ब्रायोफाइट प्लांट्स जैसे मारकेंशिया, प्लेजियो काजमा जिनकी आकरती लीवर से मिलती है उन्हें लीवर वर्ट्स का नाम दिया गया इनके प्रती ये जूटा विश्वास था कि इनसे लीवर के diseases का treatment संभव है इसी प्रकार बादां को आँख और अक्रोट को मश्तश्क के लिए भी उपयोगी बताया गया था Next stage, Improved Taxonomy, विकसित वर्गी की के अंदर जो उलेखनीय योगदान देने वाले साइंटिस्ट थे उनमें प्रमुक थे एंड्रिया सीजल पिनो इन्होंने दी प्लान्टेस नामक गरंथ लिखा तथा पौधों को उनकी प्रकृती याने की उनकी हैबिट के अनुसार वर्गी करत किया क्लासिफाइ किया उनके सम्मान में सीजल पिनिया नामक वंच का नाम भी रखा गया है दूसरे जो साइंटिस्ट थे जिनोंने इस स्टेज में अपना योगदान दिया वो थे जीन बोहिन इन्होंने अपनी प्रसिद्ध पुस्तक हिस्टोरिया प्लांटेरम युनिवर्सलिस में पाँच हजार प्लांट्स को उनके पर्याइवाची नामों के साथ याने की उनके सिनोनिम्स सहित डिस्क्राइब किया नेक्स जो साइंटेस्ट थे वो थे जॉन रे जिन्होंने अपने दो प्रमुख पुब्लिकेशन्स इस काल में दिये पहला जो मेन पुब्लिकेशन इनका था वो था हिस्टोरिया प्लांटेरम जो की तीन भागों में थ्री पार्ट्स में पब्लिश्ट हुआ और दूसरा पुब्लिकेशन था मैथेडस्ट प्लांटेरम जॉन रे के द्वारा जो क्लासिफाइड पद्दिती दी गई वो इस प्रकार से है इन्होंने प्लांट्स को दो पार्ट्स में क्लासिफाइड किया हर्ब्स और आर्बोर्स शाक एवं काश्थिय पादप हर्ब्स को याने की शाक को इन्होंने फिर से दो में क्लासिफाइड किया इंपर्फेक्ट प्लांट्स जो की अब उश्पिय पादप कहलाते हैं and perfect plants याने की seed plants जिने बीजधारी पादप कहते हैं seed plants को इन्होंने फिर से दो में classify किया monocots and dicots arbores याने की काश्ठिय पादपों को इन्होंने monocots एवं dicots में याने की द्वी पुषपत्री और एक बीजपत्री पादप में classify किया